अरे राजीव।
जी मालिक।
ये सतवंत अपना बेटा है क्या?
हाँ जी मालिक, बिल्कुल। क्या हुआ?
तो फिर बेटे की शादी कर दी और मुझे बताया भी नहीं तूने। ये गरिमा नाम की बिटिया के साथ रिश्ता हुआ है क्या?
हाँ वो मालिक, लेकिन अभी ना ये रिश्ता कंफर्म नहीं है।
कंफर्म नहीं है, क्या बात?
अब मालिक आप तो जानते हो समाज में हमें भी उठना बैठना होता है, और जब तक कोई फैमिली हमारे स्टेटस के अनुसार ना हो, हमारे लेवल की ना हो, वहाँ हम अपने बच्चे का रिश्ता नहीं कर सकते। तो इसीलिए वो मामला थोड़ा सा अभी कंफ्यूजन में है।
तेरे को पता है कौन है वो? उसका भाई क्या करता है? क्या करता है? दूध बेचता है।
दूध बेच।
भैया क्या हुआ? आपकी तबीयत तो ठीक है?
हाँ मैं ठीक हूँ।
अच्छा ठीक है।
अरे बहन, वो एक बात बोलनी थी।
हाँ बोलो भैया।
मैं कल से आपको दूध नहीं दे पाऊंगा, आप किसी और से बात कर लेना।
क्या हुआ भैया, आप परेशान क्यों हो?
अरे बेटा, वो पानी उबल रहा है और तू यहाँ अभी तक दूध नहीं लिया है क्या?
ले लिए पापा दूध, पर भैया।
भैया क्या हुआ?
बाबूजी आपको तो पता है, जब मैं छोटा सा था मेरे माँ बाप गुजर गए थे। अब मैंने मेरी बहन का रिश्ता तय किया।
ये तो अच्छी बात है बेटा, इसमें नर्वस होने की कौन सी बात है?
पर पापा, भैया बोल रहे थे कि वो कल से दूध देने नहीं आएंगे।
क्यों भाई, तुम्हारे पापा से भी हम दूध लेते थे, अब तू भी दे रहा है, अब ये कैसे कह दिया तुमने कि मैं कल से दूध देने नहीं आऊंगा?
बाबूजी लड़के वालों ने दहेज में बाइक मांगी है और आपको तो पता है मैं स्थिति में नहीं हूँ कि उनको बाइक दे सकूँ। अब उनको बाइक देने के लिए मुझे अपनी भैंस को बेचना पड़ेगा।
अरे तुम चिंता मत करो, सब ठीक हो जाएगा। अच्छा ये बता, बिटिया का रिश्ता कहाँ तय किया है तुमने? तुमने अपनी बिटिया की शादी की थी, उन्होंने डिमांड की थी कुछ?
मालिक अब आप ही बताइए ना, आप समझदार हैं।
क्या समझदार है? क्या यहां पर रह के तूने यही सीखा है? आ किसी और से कह दे आ कि मुझे प्रॉपर्टी चाहिए, मुझे गाड़ी चाहिए, मुझे बाइक चाहिए, तभी ये रिश्ता करूंगा, अदरवाइज ये रिश्ता नहीं होगा।
लेकिन
अरे डूब के मर जा कहीं, इंसानियत है तेरे अंदर। और बात सुन, इस बिटिया के साथ तो रिश्ता तोड़ रहा है ना, तेरी मां ने दूध पियाया ना, तू अपने बेटे की शादी करके दिखा, मैं यही हूं।
नहीं मालिक,
शादी नहीं होने दूंगा। अगर तेरे को आबाद भी किया है ना तो बर्बाद कर दूंगा।
नहीं मालिक, मालिक आपके रहम का हाथ मेरे लिए आशीर्वाद है और आपका क्रोध और गुस्सा मेरे लिए अभिशाप है। मालिक मैं बर्बाद हो जाऊंगा।
फिर?
नहीं, मेरे साथ ऐसा बिल्कुल मत करिएगा।
फिर? गलियों में जाके वो दूध बेचता है और तू मोटरसाइकिल के लिए उसकी रोजी रोटी खत्म करवा रहा है। वो दूध वाला मेरे को ये बोला, बोला जी मैं दूध देने के लिए नहीं आऊंगा क्योंकि लड़के वालों ने मोटरसाइकिल की डिमांड की है, उसके लिए मुझे अपनी भैंसें बेचनी पड़ेंगी। अरे दूसरे के धन दौलत से तू चाहता है कि तेरी सुकून भरी जिंदगी गुजरे, डूब के मर जाएगा। पापी है तू, पापी।
नहीं मालिक, मुझे समझ आ चुका है, मुझे माफ़ कर दीजिए। मैं लालच में अंधा हो गया था और मैं मेरे रिश्तेदारों के बहकावे में आ गया था और मुझे ये लगने लग गया था कि अगर मैं उनसे कोई डिमांड नहीं करूँगा तो मेरे रिश्तेदारों के अंदर उठने बैठने के लायक नहीं रहूँगा। मुझे माफ़ कर दीजिए मालिक, मुझे माफ़ कर दीजिए।
राजीव, इंसानियत का है ना बहुत बड़ा कर्म, हमें दूसरों की मदद करनी चाहिए। मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी।
नहीं मालिक, मैं बिल्कुल ऐसा नहीं करूँ।
अगर इंसानियत तेरे अंदर बाकी है ना, उसके भाई से माफी मांग, ताकि जो तूने किया है उसका पश्चाताप कर सके।
आज ही जाऊंगा मालिक और इसी बिटिया के साथ मैं मेरे बेटे की शादी करूंगा। और हाथ जोड़ के कहता हूं मालिक, आप पूरे परिवार के साथ शादी में जरूर आना, जरूर आना।
ठीक है, आऊंगा।
धन्यवाद मालिक।
वाला
अरे जीतू, तू तो बोल रहा था कि मैं दूध लेके नहीं आऊंगा।
बाबूजी, कल पता नहीं क्या चमत्कार हुआ। जो मेरी बहन के ससुर जी थे ना, लड़के के पिताजी, कल वो मेरे घर पर आए और उन्होंने आते ही मुझसे माफ़ी मांगी और बोले कि बेटा मैं दहेज में कोई बाइक नहीं लूँगा।
हाँ। हाँ।
वो बोल रहे थे कि अपने रिश्तेदारों के बहकावे में आकर उन्होंने ये बात बोल दी थी। अब तो बाबूजी वो सिर्फ और सिर्फ एक रुपए का रिश्ता लेंगे।
अच्छा अच्छा। <laughs> अरे शाबाश, बहुत बढ़िया बात।
बाबूजी आपको और बिटिया को मेरी बहन की शादी में जरूर आना है।
अच्छा, अब तू मुझे समझा रहा है कि मेरी बहन की शादी है, मेरी भी तो वो बिटिया है। चिंता मत कर, सभी आएंगे शादी में।
और बाबूजी एक खुशी की बात और है, आगे से दूध मैं ही आपको दिया करूंगा, क्योंकि अब मुझे अपनी भैंस बेचने की कोई जरूरत नहीं है बाबूजी।
हाँ, कोई नहीं बेटा, सब भगवान अच्छा करेगा। ठीक है
ठीक है बाबूजी।
दोस्तों, अमीरी गरीबी, उतार चढ़ाव सब आते जाते रहते हैं, क्योंकि सब कुछ ईश्वर की इच्छा से होता है। आप जो भी आपके साथ ज़रूरतमंद या कोई भी शादी वगैरह, क्योंकि शादियों का सिलसिला चला हुआ है, तो मैं सभी से हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट, एक प्रार्थना करता हूं कि दहेज लेना और देना दोनों में ही बुराई है। तो इसलिए आप किसी का नाजायज़ फ़ायदा नहीं उठाएं, किसी को बेकार में तंग ना करें, क्योंकि किसी के दूसरे के धन से आप कभी भी सुखी नहीं रहेंगे। आप अपनी मेहनत की नेक कमाई से ही सुखी रह सकते हैं। इसलिए दहेज लेना और देना पाप है। हरे कृष्णा।